नमस्कार जी, ये देखिए फ्रेंड्स, आज मेरे Garden में ये लिली के बल्ब जो है मैंने ग्रो किया था, आप लोगों से शेयर किया था। तो ये देखिए कितना खूबसूरत इसका फ्लावर आया है। तो इसका फ्लावर तो पता लग गया, अब इसका इसका तो लग रहा है ऑरेंज ही खिलेगा, क्योंकि ये थोड़ा थोड़ा ये ऑरेंज जैसा ही दिख रहा है। तो इसका जब खिलेगा तब भी मैं आप लोगों से शेयर करूँगी। ये बाकी इसका फूल कुछ इस तरीके से है, ये बहुत ही खूबसूरत अलग ही निकल के आया हुआ है ये। ये देखिए। तो फ्रेंड्स, आपके भी Garden में ये इसका फूल जो है, हाँ guldaudi, नाम ही भूल जा रही हूँ इसे, इसका नाम guldaudi। तो ये आपके भी Garden में ये guldaudi का फूल खिला होगा कुछ इस तरीके से, और इसे कई सारे कलर आते हैं। तो इस समय ये फुल ब्लूम पे है, जहाँ भी खिल रहा होगा ये पूरी तरह से ये फुल ब्लूम पे होगा इस समय, या फिर फुल ब्लूम पे ये आने वाला होगा। तो लोग कहते हैं और मैंने सुना है कि इसका जो फूल है वो ज़्यादा दिन तक मतलब रहता तो है, लेकिन जल्दी से ये स्पेंड हो जाता है। और कहने का मतलब कि ये एक साथ जल्दी से खिल जाता है और जल्दी इसका टाइम पीरियड मतलब कम होता है। तो ऐसा नहीं है, मेरे Garden में मैं देख रही हूँ ये कितने टाइम से खिला हुआ है और ऐसे ही बना हुआ है। अक्सर मैं वीडियो में आप लोगों को दिखाया करती हूँ। ये देखिए कितना बंच में ये खिला हुआ है कि इसको मुझे बांधना पड़ा और बाकी तो सब कितना उधर की तरफ चले गए हैं। सूरज की रोशनी उधर आती है तो उधर की तरफ चले गए। तो इनको मैं, मैं लंबा टाइम तक आप कैसे बचाए रखेंगे इनके फूल को और कैसे एंजॉय करेंगे, आज मैं वही शेयर करने जा रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मौसम कुछ ऐसा हो रहा है कि अब बारिश हुई ना तब बारिश हुई, इस समय यही हो रखा है। तो दिसंबर लास्ट में, जनवरी जनवरी फरवरी में ऐसा लगता है कि बारिश होगी और होती भी है। तो जब बारिश होती है तो बारिश के पानी में मतलब उस टाइम ये पूरे फुल ब्लूम पे होते हैं, काफ़ी हद तक ये खिल चुके होते हैं, चाहे वो किसी के भी कलर या वैरायटी के हो, तो उनको कैसे बचाएं। तो क्या होता है कि जब बारिश होती है तो ये इसकी पेटल जो होते हैं भीग जाते हैं, बुरी तरीके से भीग जाते हैं बारिश में। तो ये फिर ना जल्दी से ये ख़राब हो जाते हैं, इतने ख़राब हो जाते हैं कि इनको काट कर ना चाहते हुए भी हटाना पड़ता है, चाहे इसकी chhoti si बर्ड्स हो, चाहे वो आधा अधूरा खिला हो, चाहे ये पूरा खिला हो, चाहे ये स्पेंड होने के कगार पे हो। तो इस तरीके से ये बंच में खिलते हैं और पेटल्स जब भीग जाती है तो ये लटक से जाते हैं और बिल्कुल बिल्कुल गीले गीले से अजीब से हो जाते हैं। और फिर जब धूप निकलता है तो ये सड़ने गलने लग जाते हैं और प्लांट में भी फंगस का अटैक होता है। तो इसको क्या है कि इसको लंबे टाइम तक इसको कैसे बचाएं और कैसे एंजॉय करें, तो इसको क्या किया जा सकता है, जैसे कुछ प्लांट जो है, जैसे आपके पास ज़्यादा है, इसके पॉट आपने ज़्यादा बनाए हैं तो उसको शेड एरिया में रख दीजिए। शेड एरिया में कहने का मतलब कि जैसे छज्जे, किसी छज्जे के नीचे बरामदे में या आप अपने घर की जो खिड़की हो जहाँ से अच्छी हवा, धूप, रोशनी आती हो तो वहाँ पे रख दीजिए, क्योंकि अब तो ये ब्लूम नहीं करेंगे, इनमें दोबारा बर्ड्स नहीं आएँगी। हाँ, इक्के दुक्के ही आएँगी तो आएँगी, नहीं तो अब नहीं आएँगी। ये पूरी तरह से इस समय मतलब जब पूरी तरह से पौधा खिल जाए तब, ख़ासतौर से जनवरी और दिसंबर लास्ट में ऐसा होता है कि ये पूरी तरह से ये खिल चुके होते हैं। और नहीं भी खिले होते तो थोड़े बहुत ही बाकी होते तो बाकी होते हैं, नहीं तो ज़्यादातर मैंने देखा कि ये खिल चुके होते। तो इस तरीके से इनको आप रख सकते हैं। इससे क्या होगा कि अगर तेज़ धूप निकलती है तो भी ये जल्दी स्पेंड नहीं होंगे, ख़राब नहीं होंगे, क्योंकि तेज़ धूप में भी ख़राब हो जाते हैं ये। और बारिश होती है तो भी इनके लिए दिक्कत है, बारिश में भी ख़राब हो जाते हैं। और रात में कोहरे के कोहरा पड़ता है या पाला पड़ता है, ओस पड़ता है, तो उसकी वजह से ये जल्दी से जल्दी स्पेंड हो जाते हैं या इनके जो ये पेटल है ये ख़राब हो जाते हैं। तो अब ये पूरे फुल ब्लूम कर चुके हैं या कर रहे होते तो इनको आप शेड में रख सकते हैं, खिड़की के पास, छज्जे के नीचे, बरामदे में, जहाँ हल्की फुल्की धूप लगे, हल्की फुल्की सनलाइट आए एक आध घंटे की, तो वहाँ वहाँ क्या है ये लंबे टाइम तक ये टिके रहेंगे। दूसरी बात, इनके इस को इनको जो है अब fertilizer देना बंद कर दें। fertilizer अब इनको fertilizer की ज़रूरत नहीं है। तीसरी बात ये कि इनकी जो मिट्टी है वो ड्राई ना रखें, उसमें नमी बनाए रखें। कहने का मतलब है कि थोड़ा थोड़ा इसमें पानी डालते रहें, सौगी ना बनाए। कहने का मतलब दलदली या गीली ना रखें, एकदम पिलपिली सी मिट्टी ना हो, ऐसी मिट्टी मतलब हो कि उसमें पानी डालिए आप और पानी तुरंत ड्रेन आउट हो जाए, मतलब हट जाए वहाँ से, मतलब उसमें खड़ा ना रहे पानी और मिट्टी में नमी बने रहे, तब ये लंबे टाइम तक इसके फूल चलेंगे और पौधा भी हेल्दी और स्वस्थ रहेगा। और जो काफ़ी ख़राब हो चुके हैं, इस तरीके से जो हो चुके हैं, काफ़ी ख़राब हो चुके हैं, तो उन फ्लावर को धीरे धीरे आप कट करते रहिए। अगर इन फ्लावर को, जैसे इस तरीके के फ्लावर हैं, धीरे धीरे बंच में हैं तो इनको कट करते रहेंगे तो बाकी इसके साथ के जो फ्लावर हैं वो बच जाएँगे, काफ़ी लंबा टाइम तक चलेंगे। उनका लाइफ जो है काफ़ी लंबा टाइम चलेगा, क्योंकि प्लांट जो है फिर इनको भी बचाने के लिए मुरझाने दे, देने नहीं चाहता, तो इनको भी बचाने के लिए पूरी एनर्जी लगाता है इसमें, तो उनमें पूरी एनर्जी लगा देता है, तो ये फूल भी पीछे पीछे से ये जल्दी से जल्दी स्पेंड होने लगते हैं। तो ये जब कट के हट जाएँगे तो जो पौधा है पूरी एनर्जी फिर इन पर लगाएगा, तो इनको काफ़ी लंबा टाइम तक ये फिर ऐसे ही आपके Garden में बने रहेंगे और खूबसूरत लगेंगे। ये देखिए, ये भी काफ़ी अच्छा ब्लूम कर रहा है, ये ये देख सकते हैं, ये रेड वाला जो लास्ट के रह गए हैं वही बचे कुछ अब खिल रहे हैं। ये इस तरीके से, जैसे इस वाले हालत में भी आप इसको सेट के नीचे रख सकते हैं। तो ये क्या है कि हल्की फुल्की सनलाइट मिलेगी या रोशनी मिलेगी तो इतने में भी ये खिल जाएगा, ये इस तरीके से। अच्छा, इस तरीके के फूल चाहे तो आप काट के आप अपने कमरे में उसमें भी सजा सकते हैं। जैसे किसी पॉट वगैरह में पानी डाल दीजिए थोड़ा और उसमें इसको डाल दीजिए, तो ये लंबा टाइम तक फिर टिका रहेगा और गुलदस्ता बहुत खूबसूरत लगेगा इसका। ये देखिए, ये देखिए, इस समय अब इनका पीक टाइम चल रहा है, जो बचे कुचे हैं वही लास्ट में खिलेंगे। बाकी इस समय जो है सब लगभग लगभग खिल ही चुके होते हैं सारे guldaudi के प्लांट्स। तो अब इनको fertilizer देने की ज़रूरत नहीं है, पानी भी उतना ही दीजिए जितना इनको ज़रूरत है। मतलब इतना पानी मत दीजिए कि ड्रेन आउट हो जाए एकदम से, इतना ही पानी दीजिए कि इनकी मिट्टी में रह जाए और कोई fertilizer देने की ज़रूरत इस समय नहीं है। बाकी ये गुलाब का फूल देखिए कितना खूबसूरत है, ये इसकी बर्ड देखिए कितनी खूबसूरत है। अंग्रेजी गुलाब भी इसके सामने फेल है, देसी गुलाब है जबकि ये ये देखिए बर्ड बहुत खूबसूरत, ये ये देखिए कितना खूबसूरत है। ये इसको कट करके किसी को गिफ्ट भी दिया जा सकता है। देखिए बहुत खूबसूरत है ये। और हाँ, मेरे Garden में ये पेंजी भी खिलने लगा। इसको मैं नेपाल से सैपलिंग छोटी सी लेकर आई थी, तो लगभग दो में तो इसी तरीके, तीन में तो इसी तरीके से खिल रहे हैं। अब देखते हैं कलर क्या आता है उनका निकल के। ये कुछ इस तरीके का कलर है और ये बर्ड जो है इस तरीके की है, तो मुझे तो इसी जैसी लगी, नहीं ये ब्लू जैसी है, ये और ये, ये ब्लू जैसी ही है। तो अब देखते हैं ये किस कलर में खिलता है। बाकी इसमें तो इस तरीके का ये फूल आया हुआ है पेंजी में ये। तो वही है फ्रेंड्स, इससे पहले की वीडियो में मैंने बताया कि वाटर, वाटरिंग करिए या पानी डालिए तो इनके ऊपर से मत डालिएगा, नीचे से मिट्टी से ही डालिएगा, उतना ही डालिए कि जितनी ज़रूरत हो, उतना मत डालिए कि पानी ड्रेन आउट होने लग जाए, ज़्यादा मत डालिए, थोड़ा ही डालिए कि इसकी मिट्टी जो है मिट्टी में नमी बनी रहे, तब ये फूल लंबे टाइम तक टिक पाएँगे, नहीं तो फिर ये जल्दी से जल्दी इनकी ख़राब हो जाएँगे, इनके ऊपर पानी इनके पेटल के ऊपर पड़ेगा तो, और पत्तियाँ भी ख़राब हो जाएँगी। बाकी बिगोनिया भी देखिए कितना खूबसूरत खिल रहा है ये। और मैंने हैंगिंग बास्केट कैसे तैयार किया है मैंने इससे पहले की वीडियो में आप लोगों को दिखा रखा है। तो ये देखिए नीचे क्या है कि पत्तियाँ हैं और ऊपर थोड़ी सी इतनी सी केवल मिट्टी है, उसमें मैंने इसको लगा रखा है। ये देखिए कितना अच्छा ब्लूम भी कर रहा है, इसके लीफ वगैरह देखिए, प्लांट भी देखिए कितना हेल्दी है। बाकी गिलहरियों ने देखिए फिर काट खाया, एकदम काट पीट के बराबर ही कर दिया इसको तो। बाकी ये इम्पेशेंस का फ्लावर, ये भी प्लांट, इसको भी काट खाया उन्होंने। छोटी छोटी सी लीफ आ रही है यहाँ यहाँ से। ये ये मिनिएचर वाला है, लेकिन फिर भी इन लोगों ने एकदम काट खाया, इसको बर्बाद ही कर दिया। ये वहाँ रखा हुआ था, वहाँ से मैं इसको यहाँ पे ले आई हूँ, क्या पता थोड़ा बच जाए। लीफ तो आ रही है लेकिन छोड़े तब तो। बाकी इसी के पास रखी हुई बिगोनिया, इसको भी खा लिया था, लेकिन अब फिलहाल देख रही हूँ कि इसको अब नहीं खा रही हैं तो ये ठीक हो रहा है। अब पता नहीं ये कब तक फूल देगा, कब तक क्या करेगा, इसको छोड़ ही नहीं रही हैं। बाकी ये टाइगर रोज़ प्लांट, ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, इसकी दूसरी बर्ड भी खिल रही है धीरे धीरे, बहुत ही खूबसूरत ये, ये बहुत खूबसूरत, बहुत सुंदर।
अगर इस समय बारिश हो जाए तो इसकी पेटल सब भीग जाएँगी और ख़राब हो जाएगा। मौसम तो इतना ख़राब हो रहा है कि लग रहा है कि अब न बरसा, बारिश हुई तब न बारिश हुई। अब क्या ही करे भगवान जी के आगे हमारा क्या बस है, जैसा वो करे। दो दिन हो गया धूप नहीं निकला है और मौसम ऐसा हो रहा है बारिश जैसा। तो वही ये बारिश होगा तो ये सारे फूल ख़राब हो जाएँगे, इतने खूबसूरत खूबसूरत प्यारे प्यारे जो इस समय ब्लूम कर रहे हैं। हम लोग इतना मेहनत करते हैं, इतना लगाते हैं एक एक पौधा नर्सरी से लाते हैं, कटिंग बनाते हैं, फिर इनको लगाओ, मिट्टी तैयार करो, fertilizer वगैरह दो, टाइम टाइम पे गुड़ाई पानी करो और जब फूल का एंजॉय करने का टाइम आता है तो बारिश का भी टाइम आ जाता है। कब बारिश हो जाए कुछ पता ही नहीं। ये तो गजब फूल खिल रहा है बेगम बहार जो है, बहुत अच्छा खिल रहा है, डेली का डेली बहुत अच्छा खिलता है ये। बाकी टमाटर देखिए, आप ही लोग के सामने मैंने प्लांट लगाया था, फूल इसकी दिखाए थे और इसमें टमाटर लगना स्टार्ट हुआ था और अभी इतने बड़े बड़े हो गए हैं ये। बाकी इस गुड़हल के फूल में ढेरों बर्ड आ रही हैं, ढेरों, ये देखिए ढेरों। और ये फूल डेली एक एक दो दो ऐसे खिलता ही रहता है ये। तो फ्रेंड्स, इस खूबसूरत से गेंदे के फूल के साथ आज की वीडियो में एंड करना चाहूँगी। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा। मेरे चैनल पे नए होंगे तो SUBSCRIBE करिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल स्क्रीन पे आप लोगों को जल्द से जल्द मिल सके। तो इसी तरह अपने एनवायरनमेंट को क्लीन रखिए, ग्रीन बनाइए। मिलते हैं नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।